हेई गाईज वेलकम बैक टी जिरो सिक्स टर्डीपुइंट और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आपका RRV.JE का फोर्म एकसेप्ट हो चुका है या फिर आपका फोर्म रिजेक्ट हो चुका है या आपको किस तरीके से पता चलेगा सबसे पहले चीज आपका कुछ दिन पहले आपका RRV.JE का जो लिंक था वो जनरेट किया गया था ये चेक करने के लिए आपका RRV.JE के फोर्म का स्टेटेस का है वो एकसेप्ट करा गया है या फिर वो रिजेक्ट करा गया है ठीक है तो बहुत सारे स्टुडेंट्स ने अप टाइम मिलती रहें ठीक है तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को दबालो ताकि आपको फ्यूचर में सभी नोटिफिकेशन टाइम से मिले अब बात करते हैं कि आप अभी भी अपना स्टेटेस किस तरीके से चेक कर सकते हो लिंक के ब्रोकेन होने के बावज तो आप स्क्रीन पर देख सकते हो मेल आए हो है दिर कैंडिडेट यूर अप्लिकेशन फोर सी एन नंबर 03-2018 रिकूट्मेंट ऑफ जूनियर इंजीनियर इन्फोर्मिशन टेकनलोजी जेएटी डिपोर्ट मैटेरियल सुपरिटेंडने डिमस और केमिकल मैटलोर्जिकल अस प्लिकेशन स्टेटस ठीक है तो इसमें आपको मेल में क्लेरी बताया है कि आपका जो ये वाला जो मेल दिखा रखा है जिस बंदे का ये मेल था उसका फोर्म रिजेक्ट कर दिया गया है किस वज़े से विकॉज उसने जो फोर्टो अप्लोड करी थी वो थोड़ी इन्वै तो हो वो कलर हो ठीक है उस पर डेट हो तो बैटर है ना हो तो भी वो चल जाती ठीक है गाईस क्योंकि उसने डेट मांगी थी और आपका नाम मांगा था सिगनीचर नहीं मांगा था तो आपने अगर इस तरीकी के आपकी फोर्टो में कुछ गड़ बढ़ी है तो maximum maximum chances है कि आपको जो फोर्म ठाब जो रिजक्त हो गया होगा आपको photo जो थी वो अपने phone से click करके नहीं upload करणी थी आपको personal जो professional फोर्टो होती है उस तरीक की photo आपको upload करणी थी so guys अगर आपके पास ये mail आया है अगर आपको लगता है कि आपका form reject हुआ या accept हुआ है या आपको नहीं पता तो आप simply अपनी email में जाएए जो आपका personal mail है वहाँ पर जाके आपके पिछले 28 तरिक के बाद आपके 28 March के बाद जितने भी mails हैं वो सभी चेक करिए अगर आपका उसमें कोई mail नहीं आया है तो guys आपका form already accept हो चुका है डरने वाली कोई बात नहीं घबराइए मत ठीक है और अपना spam folder और आपका जितने भी बाकिया दर folders होते हैं वो सभी भी चेक कर लिजेगा अगर आपका RRB की तरफ से कोई mail नहीं आया तो simply means यह है कि आपका form reject नहीं हुआ है और अगर आपका form reject हुआ होगा तो RRB ने आपको mail भी किया है और उसे के साथ आपको SMS भी किया होगा विकोज यह सारी details RRB को देनी पढ़ते हैं student का form reject करने से पहले ठीक है guys तो अगर आपका form reject हुआ है तो अपना mail चेक करिए अगर नहीं आया mail तो that means आपका form is accept हो चुगा है और आप अपनी preparation continue रखिए बिल्कुल भी stop मत होगे और motivate रही है exam के preparation के लिए विकोज आपका exam में हो जाएगा यह guarantee आपका पका exam जोगा मेह में हो जाएगा या फिर जून के first week में start हो जाएगा because of election RRB का exam conduct अभी कराना इतना जल्दी बहुत impossible type of चीज है because जितने भी जो department है जो exam conduct कराता है वो भी जो आपका है हो elections में busy है और आपको जो elections जो सारे over होंगे वो आपके 23 में को over होंगे जिसके बाद ही possibility exams को conduct कराने की और most of the exams आपने देखे होंगे like आपका CA का जो exam होता है वो all over the India होता है वो भी आपका cancel हो चुका है बहुत सारे exams आपके delay हो चुके हैं post moon करा दिये गये हैं ठीक है तो मेरी खाल साब आपको पता चल गया होगा कि आपको अपना status किस तरीके से चेक करना है बिना link की भी तो आप चेक करिए जाएए और अपने email ID चेक करिए और अपने SMS चेक करिए कि कहीं कोई email या status तो नहीं आया और अगर आपका form reject हो है तो please मुझे नीचे comment में बताइए फिर देखते हैं कि अगर हमको solution निकाल पाते हैं तो इसका भी कुछ करके देखेंगे ठीके गाई तो वीडियो ची लगी तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा अगर कोई problem है आपके form में तो please नीचे comment करिए और उसी के साथ चैनल को subscribe कर लिजेगा ताकि आपको future में सभी चीज से related RRB के और सभी exams के notification, news, time से मिल दी रहे ठीके गाईज, so with that said bye bye, take care and all the best